प्रधान विश्य इस अध्याय के एक से छेश लोग तक सांख योग और निश्काम कर्म योग का निर्णे, साथ से बाराश लोग तक सांख योगी और निश्काम कर्म योगी के लक्षन और उनकी महमा, तेरा से छबिश लोग तक ज्ञान योग का विश्य और सताई से उनक्तिश लोग तक भक्ती सहित ज्ञान योग का वर्णन किया गया है। और फिर निश्काम कर्म योग की प्रशंसा करते हो। इसलिए इन दोनों में एक जो निश्य किया हुआ कल्यान कार गोवे उसको मेरे लिए कहिए। शिरी भवानों वाज सन्यासा कर्म योगस्ट। निश्रेश क्राब भव। तयोस्तु कर्म सन्यासा कर्म योगो विशिष्यते। गेहासा नित्य सन्यासी योणा द्वेश्टी न कांक्ष्टी। निर्द्वन्दोही महाबाहो सुख्खम बंधात पर मुच्चते। सांख्योगो प्रिधकवालाह प्रवदंती न पंडिताह। एकमप्यास्थिताह सम्युग उभ्योर बिंदते फलं। इस परकार अर्जुन के पूछने पर स्रीकिशन महराज बोले है अर्जुन कर्मों का सन्यास और निश्काम कर्मयोग ये दोनों ही परमकल्यान के करने वाले हैं प्रंतु उन दोनों में भी कर्मों के सन्यास से निशकाम कर्म योग साधन में सुगम होने से स्रिष्ट है इसलिए है अर्जोन जो पुरुष ना किसी से द्वेश करता है ना किसी की अकांक्षा करता है वह निशकाम कर्म योगी सदा सन्यासी ही समझनी योग है क्यूंकि राग द्वेशादी द्वन्दों से रहित हुआ पुरुष सम्पूरन संसार रूप बंधन से मुक्त हो जाता है और हे अर्जुन उपर कहे हुए सन्यास और निश्काम कर्मयोग को मूर्ख लोग अलग-लग फरवाले कहते हैं ना के पंडित जन क्यूंकि दोनों में से एक में भी अच्छी प्रकार सित हुआ पुरुष दोनों के फर्रूप परमात्मा को प्राप्त होता है यत सांखे ही प्राप्यते स्थानम तद्योगैरपि गम्यते एकम साख्यम चा योगम च यहाँ पश्यती सपश्यती सन्यासस्तु महाबाहो दुखम आत्तुम योगताह योग युक्तो मुनिर ब्रह्म नचिरेन अधिक अच्छती योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रियाह सरभूतात्म भूतात्मा कुर्वन न पीन लिप्यते तथा ज्ञान योगियों द्वारा जो परमधाम प्राप्त किया जाता है निश्काम कर्म योगियों द्वारा भी वही प्राप्त किया जाता है इसलिए जो पुरुष ज्ञान योग और निश्काम कर्म योग को फर रूप से एक देखता है वही अथार्थ देखता है प्रंतु हे अर्जुन निश्काम कर्म योग के बिना सन्यास अर्थात मन इंद्रियों और श्रीर द्वारा होने वाले संपूरन कर्मों में करतापन का त्याग ये प्राप्त होना कठिन है और भगवत शुरूप को मनन करने वाला निश्काम कर्म योगी परब्रम परमात्मा को शीगर ही प्राप्त हो जाता है तथा वश्मे किया हुए है श्रीर जिसके ऐसा जितेंद्रिय और विशुद्ध अंतय करनवाला एवं संपोरन प्राणियों के आत्म रूप प्रमात्मा में एकी भाव हुआ निश्काम कर्म योगी कर्म करता हुआ भी लिपायमान नहीं होता है नैव किंचित करो मीती युक्तो मन्ये तत्तो विती पश्यन श्रिणमन सपिर्षन जिग्रन अश्नन गच्छन सुपन्षवन प्रलपन विश्रजन ग्रहनन उन मिशिन इन मिशिन नपी इंद्रियान इंद्यार थेशू बर्तन तेची धार्यन और हे अरजुन तत्तो को जानने वाला सांखियोगी तो देखता हुआ, सुनता हुआ, सपर्ष करता हुआ, सुंगता हुआ, भोजन करता हुआ, गमन करता हुआ, तथा सोता हुआ, स्वास लेता हुआ, बोलता हुआ, त्यागता हुआ, ग्रहन करता हुआ, तथा आंखों को खोलता और भीचता हुआ भी सब इंद्रियां अपने अर्थों में वर्त रही हैं इस परकार समझता हुआ निश्चन दे ऐसे मानें कि मैं कुछ भी नहीं करता हूँ ब्रह्मन्याधाय करमानी संग्यम्त्यक्त्वा करोतिया लिप्यते नासपापेन पदम्पत्तर वेभांबसा काएन मन्सा बुद्ध्या केवलै इरेंद्रिय इरपी योगिना करम कुर्वन्ती संग्यम्त्यक्त्वात्म शुद्धै युक्ता करम्फलं त्यक्त्वा शान्तिमापनोति नैश्चिकी अयुक्ता कामकारेन प्रंतु हे अर्जुन देहा अभिमानियों द्वारा यह सादन होना कठिन है और निश्काम करम योग द्वारा सुगम है क्योंकि जो पुर्ष सब करमों को प्रमात्मा में अरपन करके और आसक्ती को त्याग कर करम करता है वह पुर्ष जल से कमल के पत्ते की सद्रिश पाप से लिपायमान नहीं होता है इसलिए निश्काम करम योगी ममत्त बुद्धी रहित केवल इंद्रिय मन बुद्धी और श्रीर द्वारा भीया सक्ती को त्याग कर अंतहकर्ण की शुद्धी के लिए करम करते है इसी से निश्काम करम योगी करम के फल को परमेशुर के अरपन करके भगवत प्राप्ती रूप शान्ती को प्राप्त होता है और सकामी पुर्ष फल में आसक्त हुआ कामना के द्वारा बंदता है इसलिए निश्काम कर्म्यों पुत्तम है और हे अर्जुन वश में हैं अंता करन जिसके ऐसा सांखियो काच्रन करने वाला पुरुष्टो निश्चन्देह ना करता हुआ और ना करवाता हुआ नब द्वारों वाले श्री रूप घर में सब कर्मों को मन से त्याग कर अर्थात इंद्रियां इंद्रियों के अर्थ में बरती हैं ऐसे मानता हुआ अनन्द पूर्वक सचदारंद घन परमात्मा के इस रूप में सित रहता है और परमेशुर भी भूत प्रानियों के न तो करतापन को न कर्मों को और न कर्मों के फल के संजोग को वास्तों में रच्ता है किन्तु परमात्मा के सकाश से प्रकिर्ती ही बरतती है अर्थात गुनों ही गुनों में बरत रहे और सरव्यापी परमात्मा ना किसी के पाप कर्म को और ना किसी के शुब कर्म को भी ग्रहन करता है किन्तु माया के द्वारा ज्ञान धका हुआ है इसी से सब जीब मोहित हो रहे ज्ञानें तु तद ज्ञानम ये शामनाशित पात्पनाह तेशा माधित्य वद्य ज्ञानं प्रकाशैति तत्परं तद बुद्धी स्तदात्मानस तन निष्ठास तत्परायनाह गचंत्य पुनुराबृतीम ज्ञान निर्धूत कर्मशाह विद्या विने संपन्ने ब्राहमने गविहस्तनी शुनी चैवशवपाकेच पंडिताह समदर्शिनाह प्रंतु जिनका वह अंतह करण का अज्ञान आतम ज्ञान द्वारा नाश हो गया है उनका वह ज्ञान सूर्य के सद्रिश उस सच्चदानंद घन परमात्मा को परकाशता है और हे अर्जुन तद रूप है बुद्धी जिनकी तथा तद रूप है मन जिनका और उस सच्चदानंद घन परमात्मा में ही है निरंतर एकी भाव से स्थिती जिनकी ऐसे तप प्रायन पुर्ष ज्ञान के द्वारा पाप रहित हुए अपुन्राब्रती को अर्थात परमगती को प्राप्ठ होते हैं ऐसे वे ज्ञाने जन विद्या और विनय युक्त ब्राह्मन में तथा गव हाथी कुत्ते और चंडार में भी संभाव से देखने वाले ही होते हैं अर्थात इनमें कोई भेदभाव नहीं देखते हैं इहै इवितेर जिताह सरगू ये शाम सामे स्थितम मनाह निर्दोशम ही समं ब्रह्म तस्माद ब्रह्मनी ते स्थिताह ना प्रहिशेत प्रियम प्राप्य नो द्वुजेत प्राप्य चाप्यम स्थिर बुद्धीर मसं मूड़ो ब्रह्म विद ब्रह्मनी स्थिताह बाही सपर्शे स्वत्तात्मा विंदतात्मनियत सुखम साप ब्रह्मयोग युक्तात्मा सुखम अक्षय मशुनते येही संसपर्श जाभोगाहा दुखयो नया एवते आध्यंतबंत कौन ते नतेशुरम ते बुधाहा इसलिए जिनका मन समत्तुभा में स्थित है उनके द्वारा इस जीवत अवस्था में ही संपुरुन संसार जीत लिया गया क्योंके सचिदानंगन परमात्मा निर्दोष और सम है इससे वे सचिदानंगन परमात्मा में ही स्थित हैं और जो पुरुष प्रियको अर्थात जिसको लोग प्रिय समझते हैं उसको प्राप्त होकर हरशित नहीं हो और अप्रियकों अर्थात जिसको लोग अप्रिय समझते हैं उसको प्राप्त होकर उद्वेग वान नहो ऐसा स्थिर बुद्धी संशे रहित ब्रह्मवेता पुर्ष सचिदा अनंद घन पर ब्रह्म परमात्मा में एकी भाव से नित अस्थित है और बहर के विश्यों में अर्थात सांसारिक भोगों में आसकती रहे तंतह करण वाला पुर्ष नतह करण में जो भगवत ध्यान जनिता अनंद है उसको प्राप्त होता है और वह पुर्ष सचिदा अनंद घन पर ब्रह्म परमात्मा रूप योग में एकी भाव से इस्थित ह हुआ अक्षय अनंद को अनुभव करता है और जो यह इंद्रिय तथा विश्यों के संयोग से उत्पन होने वाले सब भोग हैं वे यद्यपी विशेई पुर्षों को सुखरू भासते हैं तो भी निस्संदे दुख के ही हे तुँ है और आदियंत वाले अर्थात अनित्य ह इसलिए हे अर्जुन बुद्धी मान विवेकी पुरुष उनमें नहीं रमता है शक्लोती है वियासो धुम प्राक्ष्रीर विमोक्षणाती काम क्रोदोध भवं बेगं सायुकतासा सुखी नराह योवंता सुखो अंतर रामस तथांत जोतीरे वियाह सायोगी ब्रह्म निर निर्वानम ब्रह्म भूतो अधिगच्छती लबंते ब्रह्म निर्वानम रिश्याक्षिन कल्मशाह छिन द्वेधायतात्मानहा सरभूत हिते रताह जो मनुष्य श्रीर के नाश होने से पहले ही काम और क्रोध से उत्पन हुए बेग को सहन करने में समर्थ है अर्थात काम करोध को जिसने सदा के लिए जीत लिया है वह मनुष्य इस लोग में योगी है और वही सुखी है जो पुर्ष निश्चा करके अंतर आत्मा में ही सुख वाला है और अंतर आत्मा में ही अराम वाला है तथा जो अंतर आत्मा में ही ग्यान वाला है ऐसा वह सच्चदानंद पर ब्रह्म परमात्मा के साथ एकी भाव हुआ सांखियोगी शांत ब्रह्म को प्राप्त होता है। और नाश हो गए हैं सब पाप जिनके तथा ज्यान करके निब्रित हो गया है संशय जिनका और संपूर्ण भूत प्राणियों के हित में है रती जिनकी एकागर हुआ है भवान के ध्यान में चित जिनका ऐसे ब्रह्म वेता पुर्ष शांत पर ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। प्राणा पानव समों कृत्वा नासा भ्यंतर चारिणव यतेंद्रि मनों बुद्धिर मुनिर मोक्ष पनाहिना बिगतेच्छा भै क्रोध हो या सदा मुक्त एवसा ह। और काम क्रोध से रहे जीते हुए चित वाले परब्रह्म परमात्मा का साक्षात कार किये हुए ज्यानी पुर्षों के लिए सब और से शांत परब्रह्म परमात्मा ही प्राप्त है। और हे अर्जुन बाहर के विशे भोगों को नचिंतन करता हुआ बाहर ही त्याक कर और नेत्रों की द्रिष्टी को भ्रकुटी के बीच में स्थित करके तथा नासिका में विचरने वाले प्राण और अपान वायु को सम करके जीती हुई हैं इंद्रिया मन और बुद्धी जिसकी ऐसा जो मोक्ष प्रायन मुने इच्छाब है और क्रोध से रहित है वह सदा मुक्त ही है भोगतारं यग्यत अप्साम सर्वलोक महेश्वरं सुहिर्दं सर्वभूतानाम ग्यात्वामाम शान्तिम रिच्छती और हे अर्जुन मेरा भक्त मेरे को यग और तपों का भोगने वाला और संपूर्ण लोकों के इच्छों का भी ईश्वर तथा संपूर्ण भूत प्राणियों का सुहिर्द अर्था स्वार्थ रहित प्रेमी ऐसा तक तुसे जानकर शान्ति को प्रप्त होता है और शिरी मत भगवत गीता सुपनिशु ब्रह्म विद्यायाम लोग शास्त्रे शिरी कृष्णार्जुन समवादे करम सन्यास योगो नाम पंचमों अध्याय अरियों तसत हरीयों तसत हरीयों तसत